नमस्कार, अगर आप भी होम्योपैथी के संग अपना वजन कम करना चाहते हैं तो ये वीडियो में मैं कोई भी जादुई बातें करने वाला नहीं हूँ। ये एक साइंटिफिक वीडियो है जहाँ मैं आपको बताऊंगा कि कैसे सही तरह से होम्योपैथी आपका वजन कम करने में आपकी मदद कर सकती है। उन टिप्स के बारे में बात करेंगे जिससे अगर आप उन टिप्स को फॉलो करें, संग में होम्योपैथी की दवा लें, तो आप भी अपना वज़न कम कर पाएँ। तो रिक्वेस्ट है, यहाँ पर इस वीडियो में कोई भी बकवास नहीं है, कोई जादुई दवाइयाँ नहीं बताने वाला हूँ, समझदारी भरा वीडियो है। आप समझदार हैं, 2023 में अपने वज़न को कम करने के इच्छुक हैं तो इस वीडियो को देखिए, होम्योपैथी से लाभ उठाइए और अपना वज़न कम कीजिए। तो सबसे पहले इस वीडियो में बात कर लेते हैं उन टिप्स के बारे में जो अगर आप फॉलो करें तो होम्योपैथी से वज़न कम हो जाए। नंबर वन, अपना नाश्ता बिल्कुल भी स्किप ना करें, खासकर महिलाएं जो कि कोशिश करती हैं कि मैं दो बार खाना खाऊंगी और सुबह के पूजा पाठ और काम की वजह से होता क्या है, मेरा नाश्ता लेट हो जाता है, तो ऐसे में वज़न बिल्कुल भी कम नहीं होगा। आइडियल तरीका यह है कि अगर आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो सुबह का नाश्ता नौ बजे तक कम से कम आइडियली कर लें और रात का डिनर साढ़े सात बजे के बाद ना करें। इससे आपका वज़न कम होने में काफ़ी मदद मिलेगी। दोपहर का लंच अगर आप स्किप करने की सोच रही हैं तो आप भले ही लंच ना करें, लेकिन सैलड या फ्रूट्स ले लें, उससे भी वज़न बहुत अच्छे तरह से रिड्यूस होता है। नंबर टू इंपॉर्टेंट टिप है कंसिस्टेंसी। देखिए, कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है, चाहे वो डाइटिंग की कंसिस्टेंसी हो, चाहे वो एक्सरसाइज की कंसिस्टेंसी हो। कम करें पर रेगुलरली करें। सपोज करिए कि अगर आपको आधे घंटे वॉक करने की आदत है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि कम से कम बीस से बीस मिनट से आधे घंटे तक तो रेगुलरली वॉक करें। भले ही चाहे आप घर में वॉक करें, अपनी छत पे वॉक करें, अपनी गली में वॉक करें या किसी पार्क में वॉक करें, पर कोशिश करिए कि वॉक रेगुलरली करिए। अगर आप सोचते हैं कि इवनिंग वॉक से आपको फ़ायदा होगा तो मैं आपसे कहना चाहूँगा डिनर के बाद की इवनिंग वॉक ज़्यादा बेटर है, लेकिन अगर आप मॉर्निंग वॉक को प्रेफर करते हैं तो बहुत ही अच्छा है। अब यहाँ पर तीसरा इंपॉर्टेंट टिप है हाइड्रेशन, यानी पानी। अगर आप एक दिन में घंटे के हिसाब से आधे से एक गिलास पानी रेगुलरली पीते हैं तो इससे आपका वज़न बहुत अच्छी तरह से कम होता है और बहुत अच्छे फैट कटर मैकेनिज्म हमारी बॉडी के अंदर शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से वेट ज़्यादा पुट ऑन नहीं होता। खासकर जो वर्किंग मेल्स हैं और फीमेल्स हैं, इनफैक्ट हमारे घर की जो महिलाएं भी हैं ना, वो भी ज़्यादा पानी नहीं पीती हैं। तो रिक्वेस्ट है, वज़न कम करना चाहते हैं तो 140 से 170 टीडीएस के बीच का पानी पीजिए, 140 से कम नहीं, 170 से ज़्यादा नहीं। घंटे के हिसाब से आधे से एक गिलास पानी पीजिए, वज़न आपका निश्चित तौर पर अच्छी तरह से कम होने लग जाएगा। लेकिन खाने के संग में पानी जितना कम पिएं उतना बेटर।
अब अगला टिप जो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है वो है रिगार्डिंग जो फूड आइटम्स हम खाते हैं। बहुत नॉर्मल सी बात है, हर डॉक्टर कहता है फैटी फूड मत खाओ, यानी डीप फ्राइड मत खाओ, और कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़्यादा मत खाओ, यानी आलू बहुत ज़्यादा मत खाओ, जो चीज़ आप खा रहे हैं बहुत ज़्यादा ना खाइए, जो डीप फ्राइड चीज़ें आप खा रहे हैं, ये मैदा ज़्यादा आप खा रहे हैं, वो सब चीज़ें ना खाएं। नॉर्मल सी बात है, नॉर्मल सा टिप है, पर बहुत इंपॉर्टेंट टिप क्या है, मिलेट्स। आपको अपनी डाइट में मिलेट्स को इंक्लूड करना है, यानी मक्का, बाजरा, रागी, ज्वार, चना, सूजी और दलिया। अगर आप ये छः या सात तरह के मिलेट्स जो हैं, अगर आप इनको इंक्लूड कर रहे हैं और मीठा ना बनाकर इन्हें नमकीन बना रहे हैं, नॉर्मल कुक कर रहे हैं और अलग-अलग रेसिपीज़ में ट्राई कर रहे हैं, स्पेशली अगर आप डिनर में मिलेट्स लेते हैं तो वेट अच्छे से रिड्यूस होता है। ओट्स भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है वज़न कम करने के लिए, लेकिन वही बात है, कंसिस्टेंसी मेंटेन करें, बहुत अच्छी बात है। लास्ट टिप मेरी आपसे ये है, कुछ करें या ना करें, अगर आप दिन में 200 ग्राम फल और लगभग 200 ग्राम सलाद रेगुलरली खा रहे हैं तो आपका वज़न निश्चित कम हो जाएगा, चाहे आप कोई दवा खाएं या ना खाएं। सैलेड वो खाइए जो सीजनल है, जैसे खीरे, खीरा सलाद में आता है, प्याज सलाद में नहीं आता है, ककड़ी सलाद में आती है, खरबूजा तरबूज ये सैलेड में आता है, इन्हें लीजिए, इससे आपको फ़ायदा होगा। अगर फ्रूट्स के बारे में बात करें तो देखिए जो खट्टे फल होते हैं ना, उसे ज़्यादा लें या ना लें, लेकिन फाइबरस फल जो होते हैं उन्हें ज़रूर लें। जैसे पपीता ज़रूर लीजिए, एप्पल ज़रूर लीजिए, ये आपका ये गुआवा आता है यानी जो अमरूद आता है उसे ज़रूर लीजिए। तो जो फाइबर वाले फल हैं अगर आप ले रहे हैं तो निश्चित आपका वेट रिड्यूस होगा। केला weight loss में तब हेल्प करेगा जब आप सुबह का मॉर्निंग का वर्कआउट कर रहे हैं और अच्छे वर्कआउट के बाद में एक केला ले रहे हैं या वर्कआउट से पहले एक, एक बनाना ले रहे हैं। बिना वर्कआउट के केला लेने की कोशिश करेंगे तो ऑब्वियस बात है कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा जाएगा और वज़न बढ़ जाएगा। सिर्फ इतनी सी बातों का ध्यान रखें ना तो ये Scientifically प्रूवन है आपका वजन कम करने के लिए। तो अब बात कर लेते हैं उन होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में जो वास्तव में weight loss करने में बहुत ज़्यादा सहायता करती हैं और Scientifically प्रूवन है कि वजन कम होता है। पहली दवा है Garcinia Cambogia. देखिए Garcinia Cambogia पर मेरा सेपरेट वीडियो है, i बटन पर लिंक है, आप देख सकते हैं। ये दवा कैसे आपका वजन कम करने में मदद करेगी ये सोचिए। देखिए सिट्रेट लाइज नाम का एक एंजाइम है जो हमारी बॉडी के अंदर फैट को स्टोर करता है और Garcinia Cambogia के अंदर है एच सी ए। अब ये जो एच सी ए है इसका जो इंटेंसिटी है Garcinia Cambogia में वो बहुत है, अच्छी क्वांटिटी में है, तो ये उस एंजाइम को बेसिकली ऑल्टर करता है और जो फैट स्टोरेज है ये एंजाइम की वजह से कम होने लग जाता है। इसलिए ये जो दवाई है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, रिसर्च प्रूवन है, ढंग से देख लीजिए, रिसर्चेस पढ़ लीजिए, सब जगह लिखा है कि वास्तव में Garcinia Cambogia इफेक्टिव है, दुनिया भर के लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। और होम्योपैथी में जो कंपनी है भार्गव फाइटोलैब्स, उनकी Garcinia Cambogia की क्वालिटी बहुत अच्छी है।
ये प्रमोशनल वीडियो नहीं है, मैंने खुद पर्सनली यूज़ करी है, पेशेंट्स के लिए रिजल्ट्स मिले हैं। तो अगर आप इसे यूज़ करना चाहते हैं तो क्या तरीका है कि 15 से 20 बूंद दवा खाना खाने के एक घंटे के बाद आधा ग्लास पानी में डाल के लेंगे और रेगुलरली कम से कम 90 टू 120 डेज़ तक लेंगे। अगर आप उन टिप्स को फॉलो कर रहे हैं जो मैंने बताई है तो निश्चित ही कम से कम 90 दिन में 7 किलो वज़न बहुत आराम से कम होगा, जिसमें आपको कुछ एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ जो मैंने टिप्स दिए हैं ना उनको फॉलो करने की ज़रूरत है। पर वो ज़रूरी है, संग में थोड़ी सी दवा ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर दूसरी दवा के बारे में जो कि बहुत इफेक्टिव मानी जाती है वज़न कम करने के लिए। नाम है Phytolacca berry, सुनी होगी आपने। और फिर आप कहेंगे ये भी वही बात करने लग गए, काम तो करती नहीं है ये दवा। अरे भाई कैसे काम करेगी, कोई वीडियो में बताया ही नहीं गया ना कि ये दवा किस तरह से आप इस्तेमाल करें और क्यों आपके शरीर में वज़न कम करती है। रीज़न समझिए। देखिए, एक बेसिकली यहाँ पर एंजाइम है, ग्लाइकोप्रोटीन है, जिसको हम बोलते हैं पोक वीट मिटोजन। अब ये जो पोक वीट मिटोजन है ना, इसके ऊपर दुनिया भर की रिसर्चेज मौजूद है, आप पढ़ने की कोशिश करिए। पोक वीट मिटोजन 100% इफेक्टिव है वज़न कम करने के लिए, क्योंकि ये आपके डाइजेशन को प्रमोट करता है, आपको आपके लिवर को हेल्प करता है कि वो बहुत अच्छी तरह से फैट को कट करे, ये आपके इंटेस्टाइन को हेल्प करता है कि बहुत अच्छी तरह से खाने को एब्जॉर्ब करे। लेकिन कैसे हेल्प होगी जब तक आप खुद की मदद नहीं करेंगे, टिप्स फॉलो नहीं करेंगे, दवा कैसे काम करेगी? तो अगर आप वास्तव में गार जो ये Phytolacca berry नाम की दवा है इससे रिजल्ट्स चाहते हैं तो दो तरह से उपलब्ध है, टैबलेट फॉर्म में भी, लिक्विड फॉर्म में भी। टैबलेट लेना चाहें तो कम से कम 3 टैबलेट मॉर्निंग इवनिंग के हिसाब से खाना खाने के 1 घंटे के बाद आधे ग्लास पानी के संग में ले लें, नहीं तो नॉर्मल मुंह में डाल के चूस लें। मदर टिंचर यूज़ करेंगे, ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे। कैसे यूज़ करना है, लगभग 15 से 20 बूंद दवा आप मान के चलें आधे ग्लास पानी में डालें या एक ग्लास पानी में डालें, खाना खाने से 1 घंटे के बाद एक बार मॉर्निंग एक बार इवनिंग रेगुलरली लें। अगर 120 दिन तक ये दवा रेगुलरली लेते हैं, बहुत आराम से 8 किलो वज़न आपका कम हो सकता है। बहुत सारे पेशेंट्स ने लूज़ किया है, पर कहानी वही है, कंसिस्टेंसी। अब आ जाइए कुछ कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशंस के बारे में, जहां पर भाई मरीज़ के शरीर में कुछ बीमारियां हैं या मरीज़ में कुछ डिरेंजमेंट्स हैं ऑर्गन्स के अंदर, जिस वजह से वजन कम नहीं हो रहा। तो यहाँ पर जो पहली दवा आपकी मदद करेगी उसका नाम है Carlsbad Aqua. नाम नहीं सुना ना, पहली बार सुन रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है ये Carlsbad aqua. Basically Carlsbad नाम का एक एरिया है जहाँ पर नेचुरल स्प्रिंग्स हैं और जो पानी इस स्प्रिंग्स में से निकलता है उसे अमृत तुल्य माना जाता है, क्योंकि इससे ज़्यादा मिनरल्स किसी और पानी में दुनिया भर में नहीं पाए जाते। बहुत रिसर्चेज अवेलेबल है नेट के ऊपर और आप देख सकिए मैंने यहाँ पर डाली भी एक रिसर्च। वास्तव में ये बहुत इफेक्टिव है, एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज हैं इसके अंदर, मेटाबॉलिक डिसीजेस को क्योर कर सकता है, इंप्रूव कर सकता है, पर टिप्स आपको फॉलो करने पड़ेंगे। किस मरीज की मदद करेगा? डायबिटीज हो गई, लिवर गड़बड़ कर गया और गठिया पैदा हो गई शरीर के अंदर। अब समझ लीजिए डायबिटीज़ क्यों हुई, क्योंकि ऑब्वियस बात है मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, लिवर भी गड़बड़ हो गया, क्यों? डाइजेशन प्रॉपर नहीं हो पा रहा, हमने अपने लिवर का ध्यान नहीं दिया, खाने पीने का ध्यान नहीं दिया, और संग में अब वो गाउटी डायथेसिस शुरू हो गई, यूरिक एसिड वाली परेशानियां हो गई, गठिया चालू हो गई, रूमेटिज्म डेवलप कर गया, तो अब चल भी नहीं मिल रहा। तो ऐसे में ये दवा उन पेशेंट्स की बहुत हेल्प करती है वजन कम करने में। और अगर थोड़ी सी टिप्स जो मैंने बताई थी उसे आप एटलीस्ट 70% भी फॉलो कर पा रहे हैं ना, थोड़ी सी हिम्मत करके, और इस दवा को केवल 5 बूंद दवा मॉर्निंग इवनिंग के हिसाब से Carlsbad Aqua 30 पोटेंसी में अगर आप ले रहे हैं, मॉर्निंग इवनिंग के हिसाब से ले रहे हैं, लगभग 2 चम्मच पानी में डाल के खाना खाने के 1 घंटे के बाद, तो निश्चित ही आपको इंप्रूवमेंट दिखेंगे। अब यहाँ पर जो अगली दवा है उसका नाम है फ्यूकस वेसिकुलोसस। देखिए फ्यूकस के ऊपर भी बहुत सारी रिसर्च है, इंटरनेशनल लेवल पर रिसर्च है, हर तरह की रिसर्चेज हुई हैं, और ये दवा बहुत इंपॉर्टेंट है वहाँ जहाँ पर थायराइड की वजह से वजन बढ़ रहा है। तो अगर चाहे आपको नॉन टॉक्सिक गोइटर हो, हाइपोथायराइड हो, हाइपरथायराइड हो, देखिए लोग कहते हैं हाइपो में वजन बढ़ता है, हाइपर में वजन कम हो जाता है, लेकिन कुछ केसेस में देखा गया है हाइपर में भी वजन बढ़ रहा है। ठीक, क्यों? थायरोटॉक्सिकोसिस हो रही है। तो जब थायराइड कंप्लेंट्स हैं और आप थायराइड की गोली रेगुलरली खा रहे हैं, उसके बाद एक्सरसाइज भी कर रहे हैं पर वजन कम नहीं हो रहा और थायराइड के लेवल भी मेंटेन नहीं हो रहे, वहां पर फ्यूकस वेसिकुलोसस आपकी बहुत हेल्प करेगी। तो ऐसी कंप्लेंट में जहां कोई और कॉम्प्लिकेशन नहीं है, सिर्फ थायराइड है और वजन भी कम नहीं हो रहा है, वहां पर फ्यूकस वेसिकुलोसस बहुत अच्छी दवा है। कैसे इस्तेमाल करनी है, मान के चलें मदर टिंचर में ही लेनी है, लगभग 10 से 15 बूंद दवा आधा ग्लास पानी में डालकर एक बार सुबह एक बार शाम, कम से कम 120 दिन तक रेगुलरली लीजिए। टिप्स को फॉलो करेंगे, थायराइड की दवा किसी होम्योपैथिक डॉक्टर की सलाह पर लेंगे, सिम्टम्स के हिसाब से, केस टेकिंग के हिसाब से ये दवा एड ऑन की तरह लेंगे, 100% आपका 8 से 10 किलो का वजन कम हो सकता है अगर आप एक हेल्दी इंडिविजुअल हैं और सिर्फ थायराइड से परेशान हैं। अब यहाँ पर जो आखिरी दवा है वो एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है। बहुत सारी वीडियोस आपने देखी होंगी R59 के ऊपर कि भैया R59 वजन कम करने में बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी ले सकता है। अरे भैया कोई नहीं ले सकता, कौन ले जिसको मदद मिले। तो वहां पर समझ लीजिए कि सपोज एक ऐसा पेशेंट आया जिसे थायराइड संबंधी परेशानी भी है, नंबर 1, फिर उसका लिवर भी गड़बड़ है, S G O T, S G P T, alkaline phosphatase सब गड़बड़ आ रहा है थोड़ा बहुत। उसके बाद तीसरी कंप्लेंट क्या है, माल एब्जॉर्प्शन, इंटेस्टाइन में दिक्कत है, कोलाइटिस हो रही है। तो हो क्या रहा है, प्रॉपर जीआई ट्रैक्ट की कंप्लेंट्स हो, खाना ढंग से नहीं पच पा रहा हो और वजन उसकी वजह से गेन होता जा रहा हो, कॉन्स्टिपेशन लाइक सिम्टम्स हो और उसके संग में थायराइड भी इफेक्टेड हो, तो हो क्या गया कि अब पेशेंट कंप्लीट हेल्दी इंडिविजुअल तो हो नहीं गया, मल्टीपल कंप्लेंट्स आ गई। बस यहाँ पर क्या है, गठिया नहीं है उसको, रूमेटिज्म नहीं है, बाकी सारी कंप्लेंट्स हैं। तो ऐसे पेशेंट की मदद के लिए R fifty nine is a very good remedy. आप अगर इसे दस बूंद दवा के हिसाब से दिन में तीन बार रेगुलरली एक महीने तक लें और उसके बाद सुबह शाम अगले लगभग 90 डेज तक लें, तो 120 दिन तक इस दवा को इस्तेमाल करने से आपका भी 5 किलो से 8 किलो वज़न कम हो सकता है। और हो सकता है कि अगर आप इसे एड ऑन की तरह लेते हैं होम्योपैथिक डॉक्टर को दिखाकर और जो बाकी कंप्लेंट्स हैं उसके हिसाब से दवा ले रहे हैं, तो और भी वज़न कम हो सकता है और कॉम्प्लिकेशन भी प्रिवेंट कर सकते हैं। तो I hope कि ये जो साइंटिफिक वीडियो थी ना, मैंने बहुत क्लियर कट तरह से आपकी मदद करने की कोशिश करी है उन दवाइयों से जिससे कि आपका वज़न भी कम हो और मल्टीपल कंप्लेंट्स कुछ हद तक इंप्रूव हो जाएं। लेकिन समझदारी इसी में है कि वो जो टिप्स मैंने शुरू में दिए ना, आप उसे फॉलो करें, संग में दवाइयाँ खाएं, रिजल्ट्स आपको ज़रूर मिलेंगे। I hope कि वीडियो आपको समझ में आई होगी, आपकी मदद के लिए बनाई गई थी, तो आप लोगों तक ज़रूर शेयर करें। अगर मेरी बातें समझ में आई हो थम्स अप दें, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मेरी तरफ से नमस्कार, thank you and जय हिंद।